जब हमें अलग-अलग वेबसाइट से एक्सटर्नल डेटा को इंपोर्ट करना हो अपने google sheets के अंदर, तो हमने बहुत प्रॉब्लम फेस किया है। कई बार डेटा टेबल के फॉर्म में, कई बार लिस्ट के फॉर्म में, बट कई बार तो उसके फॉर्म का पता ही नहीं होता है कि वो किस फॉर्म में डेटा है। ऐसे सिचुएशन में मेरे पास कुछ लिमिटेशन बेस्ड और कुछ नॉन लिमिटेशन बेस्ड क्राइटेरिया है। तो मैं आप लोगों के सामने दो फंक्शन इंट्रोड्यूस करना चाहता हूं डेटा को इंपोर्ट करने का, जिसमें से एक फंक्शन आपके सामने रखना चाहूंगा importhtml, और उससे भी बेहतर अगर किसी भी टाइप का आपके पास डेटा है जिसे आप इंपोर्ट करना चाहते हो, किसी भी फॉर्म में हो, उस डेटा को इंपोर्ट करने के लिए मेरे पास एक और उससे भी बेहतर फंक्शन है importxml। तो वीडियो प्रोसीड करता हुआ आगे इन दोनों फंक्शन का बेनिफिट उठाते हैं डेटा को इंपोर्ट करने के लिए। इनिशिएटिव लिया है, क्या हुआ? ब्रह्मांड। <laughs> तो आपके सामने रखना चाहता हूं importhtml नाम का फंक्शन, जिसके थ्रू हम लोग क्या करेंगे, इंपोर्ट करने की कोशिश करेंगे टेबल्स को। वेबसाइट है मेरे पास, जैसे कि ये रहा मेरे पास वेबसाइट, इस वेबसाइट में डेटा भी है और ये रहा टेबल के फॉर्म में भी डेटा है। एक टेबल नहीं, कई सारे इसमें टेबल्स दिख रहे हैं। देख लीजिए, ये टेबल रहा और भी टेबल्स होंगे। मैं ये टेबल को इंपोर्ट करना चाहता हूं या लिस्ट की वैल्यू को इंपोर्ट करना चाहता हूं। ऐसे सिचुएशन में मैं फंक्शन यूज करने जा रहा हूं importhtml। देखिए importhtml function आप यूज करके देखें, और ये काम क्या करेगा, it imports data from the table और लिस्ट इन एन HTML page. ये HTML page ही तो है। और अगर मैं आपको दिखाऊं, राइट क्लिक करूं, इस पे इंस्पेक्ट पे चले जाइए। जिनको बेसिक HTML का नॉलेज होगा, XML का नॉलेज होगा, उनके लिए फंक्शन बहुत ही आसान है समझना। इंस्पेक्ट पे अगर मैं जाता हूं तो यहां पे इससे रिलेटेड सारे कोड आपको दिखा देता है। देखिए P stand for paragraph, H2, H1, ये सब क्या होते हैं, हेडर्स होते हैं। जहां पे हेडर लिखा गया होगा ये हेडर्स होंगे, ये डिवीजन्स होते हैं। ये तो हो गया हमारा HTML। और अब मैं चलता हूं अपने यहाँ पे importhtml। यहाँ पे सबसे पहले URL की बात कर रहे हैं। मैं यहाँ से URL उठा लेता हूं, कॉपी कर लिया, कर्सर यहाँ डबल कोट्स के बीच में आपने पास कर दिया ये URL, डबल कोट्स बंद, कॉमा। अब आपसे वो पूछ रहा है क्वेरी, किसके बेस पे एक्सट्रैक्ट करना चाहोगे डेटा को, लिस्ट के बेस पे या टेबल चाहिए। तो मैं यहाँ पे पास करने जा रहा हूं पहले लिस्ट। चलिए लिस्ट पास करके देखते हैं। दो ही तो होगा, या तो लिस्ट होगा डेटा में या टेबल पड़ा होगा। तो लिस्ट ले लिया आपने, कॉमा इंडेक्स नंबर, पहला लिस्ट की वैल्यू चाहिए, दूसरे लिस्ट की वैल्यू चाहिए, तीसरे लिस्ट की वैल्यू चाहिए, एंड सो ऑन। मैंने पास किया वन, पैरेंथेसिस बंद, प्रेस करके देखते हैं एक बार एंटर, कोई लिस्ट की वैल्यू उठा के लेकर आता है कि नहीं, बिल्कुल लेकर आ गया। होम और इंडियन स्टेट्स ऑफ कैपिटल्स, यहां देखिए ये है मेरा लिस्ट वन, होम और इंडियन स्टेट्स ऑफ कैपिटल्स। अगर मैं यहां पे चेंज करके देखूं, देखते रहिए, ये तो इंडेक्स वन था, पहला लिस्ट था। अब सेकंड लिस्ट देखिए, सेकंड लिस्ट में जितने भी लिस्ट की वैल्यू होगा वो एक्सट्रैक्ट करके देखिए, बिल्कुल उठा लिया उसने। States and capitals of India, ये देखिए ये है ना लिस्ट, ये सारा लिस्ट की वैल्यू है, उसने एक्सट्रैक्ट करके आपके सामने रख दिया है काम की चीज। तो आप अपने मतलब की चीजें अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से इसमें से कुछ एक्सट्रैक्ट करना चाहो, जैसे कि अब मैं इसमें से टेबल उठा लेना चाहता हूं, मैं सारा डेटा इंपोर्ट नहीं करना चाह रहा था, ठीक है, तो मैं इस बार टेबल इंपोर्ट कर देना चाहता हूं। यहीं पर रखता हूं कर्सर, इस बार लिस्ट नहीं चाहिए मुझे, इस बार मुझे चाहिए होगा टेबल, और टेबल में टेबल नंबर वन, वो इंडेक्स का मतलब हो गया पोजीशन, कौन सा टेबल चाहिए। तो ये आपको थोड़ा सा एजम्पशन करना होगा, हमें नहीं पता कि आपके टेबल में टेबल वन, टेबल टू, टेबल थ्री कैसा है, ठीक है, या कौन सा है, तो वो आपको थोड़ा सा अंदाजा से लगाना होगा। ये देखिए टेबल वन बिल्कुल सही डेटा आ गया। अगर मैं टेबल टू प्रेस करके देखूं, ये था टेबल वन, टेबल टू हमारा ये वाला आना चाहिए, ये डेटा, ये टेबल टू आना चाहिए। करके देखते हैं, यहां पे जाएं, टेबल टू लेके देखते हैं एक बार, एंटर प्रेस, और आउटपुट बिल्कुल वही उम्मीद जो आप लाना चाहते थे। देख लीजिए ये रहा, वही सेम चीज है, ये रहा, है ना काम की चीज। तो इस तरीके से आप टेबल वन, टेबल टू, टेबल थ्री या लिस्ट वन, लिस्ट टू, लिस्ट थ्री की वैल्यू उठा के एक्सट्रैक्ट कर सकते हो वहां पे उस एचटीएमएल पेज से। देख लीजिए ये तीसरा टेबल, ये आपका तीसरा टेबल हो गया, ये रहा आपके साथ, उठा रहा है बिल्कुल परफेक्ट डेटा। तो ये आप एचटीएमएल के थ्रू काम कर रहे हो। लेकिन मेरी रिक्वायरमेंट थोड़ी सी इससे अलग है। मेरी रिक्वायरमेंट ये है कि मैं किसी भी टाइप का डेटा इंपोर्ट करना चाहूं, क्या वो मैं कर सकता हूं? हां मैं कर सकता हूं। उसके लिए मुझे जाना होगा Importxml के पास। It is used to import any data from the web. आपके वेब से किसी भी टाइप का डेटा होगा उसको ये इंपोर्ट कर सकता है। कोई लिंक पड़ा है कहीं, कोई एट्रीब्यूट्स है, कुछ भी रखा है, कोई हेडर पड़ा हुआ है, कुछ भी जो आप चाहते हो वो डेटा उठा के लेकर आएगा। यूज करके देखना चाहिए। यहां पे फंक्शन अगेन Importhtml नहीं, इस बार import XML, it imports data from structured data online. देखते हैं इसका यूज। अगेन सेम कहानी, यूआरएल पास करना होगा, मैं उसी में से उठा लेता हूं यूआरएल। यहां पे डबल कोट्स के बीच में आपने यूआरएल पास कर दिया, डबल कोट्स बंद, कॉमा। अब यहां पे आपसे मांगा जा रहा है एक्स पाथ क्वेरी। यहां पे आपको एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन देना चाहूंगा, जिन लोगों को एक्सएमएल का बेसिक जो है नॉलेज हो या एचटीएमएल का बेसिक नॉलेज होगा, उनको ये फंक्शन ज्यादा समझ में आएगा और बहुत आसानी से यूज कर सकते हैं। अगर आपको एचटीएमएल या एक्सएमएल की बेसिक नॉलेज नहीं है तो आप एक काम कर सकते हैं, पहले थोड़ा सा बेसिक एचटीएमएल के बारे में, थोड़ा सा एक्सएमएल के बारे में कि नोड क्या होता है, ठीक है, एट्रीब्यूट्स क्या होते हैं, ये मैंने यहां लिख दिया हुआ है, ठीक है, ये आपको जानना जरूरी है। ये नहीं जान पाएंगे, एक्स पाथ की क्वेरी आप पिक नहीं कर पाएंगे, है ना। तो ये बेसिक वाला काम आपको कर लेना है, क्योंकि मैं अभी एचटीएमएल और एक्सएमएल सीरीज नहीं चला रहा हूं जिसको मैं यहाँ पे एचटीएमएल या एक्सएमएल पढ़ाना शुरू कर दूं, तो आपको बेसिक एचटीएमएल या एक्सएमएल की नॉलेज रखना जरूरी है।
और यहाँ पे जैसे अब मैं चाहता हूं एक्सपाथ क्वेरी में मैं देखिए क्या पास करना, जैसे कि एक एग्जांपल के तौर पर आपको मैं करके दिखा देना चाहता हूं। ये मेरे पास है ना एच टू, एच टू होता है header, H one, H two, H three ये हेडर टाइप होते हैं। आप में से किसी ने एचटीएमएल यूज किया होगा तो उनके लिए बहुत बच्चों वाली चीज है ये। राइट क्लिक करिए और इंस्पेक्ट में जाइए, अगर हेडर होगा तो बताएगा हेडर। जैसे कि मैं ये states and capitals of India की बात करूं, ये देखिए है ना वही, वो क्या है खुद से देखिए, वो हेडर टू है, है ना, ये आपका हेडर है। साथ ही इसमें कहीं भी अगर हाइपर लिंक होगा कोई तो ये उसको भी बता देगा आपको कि ये हाइपर लिंक एच रेफ करके लिख के आ जाएगा, हाइपर लिंक रेफरेंस। यहां ये देखिए आ गया ना एच रेफ, हाइपर लिंक रेफरेंस, ठीक। तो ये बेसिक आपको पता होना चाहिए एचटीएमएल के बारे में, और एक्सएमएल के बाद थोड़ा सा आपको नॉलेज अगर हो तो ये इसको आप बहुत अच्छे से यूज कर सकते हैं। मैं आपको इसका बेसिक यूज दिखाना चाहूंगा। जैसे कि मैं इसमें से सिर्फ हेडर को एक्सट्रैक्ट करना चाहता हूं, तो देखिए मैं कैसे यूज कर रहा हूं। डबल कोट्स में पास कर दिया आपने, बैक स्लैश एच टू पास कर दिया, डबल कोट्स बंद, एंटर प्रेस। ऐसे देखिए क्या उठा रहा है आपके लिए, उठा लिया ना। ये देख लीजिए जितने भी आपके ये हेडर्स हैं, अगर मैं इस पे राइट क्लिक करके इंस्पेक्ट करूं तो ये बताएगा कि ये हेडर था और वही उठाया उसने। ये देख लीजिए एच टू, एच टू, ये जितने भी आपके दिख रहे हैं ये सारे के सारे हेडर्स हैं। तो ये तो आपने हेडर उठा लिया, एच टू की वैल्यू था वो, जो कि हमने एचटीएमएल में आपको दिखाया भी कि वो एच टू की वैल्यू था। उसी तरीके से हाइपरलिंक रेफरेंस आप देख रहे थे, वहां एच रेफ वाले भी आ रहे थे। हाइपरलिंक रेफरेंस अगर कहीं लिंक है तो उसके लिए आप इस तरीके से यूज करेंगे, backslash at the rate href, it is used to select all attributes that are links. Use करके देखना चाहिए। तो अब हाइपरलिंक रेफरेंस वाले वैल्यू लाने के लिए मैं इसको एक बार हटा दे रहा हूं और फिर से पास कर रहा हूं इक्वल टू importxml पास किया आपने, और पास कर देने के बाद यूआरएल, ये रहा आपका यूआरएल, इसी को कॉपी कर लिया जाए। यहाँ पे अगेन पेस्ट, डबल कोट्स बंद, comma, x query path, double quotes में आप ये पास करिए, backslash at the rate h ref, double quotes बंद, ब्रैकेट बंद, एंटर प्रेस। देखते हैं बिल्कुल सही, जितने भी वहां लिंक्स हैं, हाइपरलिंक लगे हुए हैं, वो सारा डेटा एक्सट्रैक्ट। दैट मींस इस importxml को आप बहुत अलग-अलग तरीके से यूज कर सकते हैं। उसके लिए आपको जो एक्स पाथ है उसको थोड़ा सा एक्सप्लोर करना है, तो आप एक्स पाथ के बारे में थोड़ा सा पढ़ लीजिए, जिसके बेस पे आप ये सारे जितने भी एलिमेंट्स या नोड की बात है वो आप अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, इतनी बात समझ आ रही है। मैंने आप लोगों को importhtml और importxml को यूज करके क्या बेनिफिट उठा सकते हैं हम लोग, किसी भी वेबसाइट से कुछ भी डेटा आपको अपने मतलब का अगर इंपोर्ट करना है, ये बहुत बेहतर फंक्शन। तो उम्मीद करता हूं आपके लाइफ में थोड़ा सा वैल्यू जरूर ऐड करने की कोशिश मैंने किया है और उसमें मैं सफल रहा होऊंगा। और अब हमारी मुलाकात होती है नेक्स्ट वीडियो में कुछ बेहतर कंटेंट के साथ, और आज का वीडियो इस एंडिंग नोट के साथ मैं समाप्त करना चाहता हूं। ये तो सच में समझ में आने लगा है, जब तक चलते रहेंगे, बेहतर होते रहेंगे, जिंदगी में आगे बढ़ते रहेंगे, और ये जो आत्मविश्वास है ये भी पाते रहेंगे, यही तो सफलता है। इसलिए जब चलने का सोच ही लिया है तो अब रुकना नहीं है, भले ही देर सही, लेकिन ये मंजिल मिलेगा जरूर। Thank you for your love and support to innozant. Thank you.